तो नमस्कार दोस्तो आज किस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं यूटूब पर वाच हिस्ट्री का अपसन कैसे लाएं तो आपको यह वीडियो पूरा देखना होगा तभी समझ में आएगा तो आपको सबसे पहले चले जाना है अपने प्लेश तूर पर तो जैसे प्ले स्टूर पर आ जाएगा तो यहां पर आपको सर्च कर देना है यूटूब तो यहां से अपना यूटूब अपडेट कर लेना पहले तो मेरा पहले से यह अपडेट है फिर आपको चले जाना है अपने यूटूब पर तो जैसे YouTube पर आ जाएगा तो इस पर आपको click किये रहेना है जैसे click किये रहेंगे तो यहाँ पर आपको iPhone का option आ जाएगा इस पर आपको click कर देना है तो जैसे click कर देंगे तो यहाँ पर आपको permission का option मिल जाएगा इस पर आपको click कर देना है यहां से सारी permission आपको allow कर देना है यहां से मेरो पहले से allow है यहां पर देख सकते हैं फिर यहां से आपको back आ जाना है फिर यहां पर आपको storage का option मिल जाएगा इस पर आपको click कर देना है फिर यहां पर आपको clear data का option होगा इस पर आपको click कर देना है फिर यहां से आपको ok कर देना है फिर यहां से आपको baik आ जाना है फिर यहां पर आपको manage notification का option मिल जाएगे इस पर आपको click कर देना है तो यह आपके mobile पर आप होगा तो इसको on कर लेना फिर आपको चले जाना है अपने YouTube पर तो हम अपना YouTube open कर लिए हैं तो यहां पर देख सकते हैं फिर यहां पर आपको library का option मिल जाएगा इस पर आपको click कर देना है तो जैसे click कर देंगे तो यहां पर देख सकते हैं कि history का option आ गया है बहुत आसानी से तो यहां पर आपको view all का option होगा इस पर आपको click कर देना है तो आपने देख लिया होगा कि यहाँ पर वाच हिस्ट्री का अपसन मिल गया है तो आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को जरूर सस्क्राइब करना क्योंकि बहुत महिनत से वीडियो बनाए हैं आपके लिए जैन्यवरत गुंदे मातरम